Hatalenya riga food अब तो माइनई मीज्ड इसे लिफ्ञार दोस्तो मैं आज की सेशल की वीडियो में मैं आपको एक फॉर्मिला सिखाने जा ने जारहाँ संभेफ कि हो सकता है कि आपको समिफ का जो फॉर्मला है वह आता होगा बट जिस तरीके से मैं आज आपको सिखाने वाला हूं आपको नहीं आता होगा और अगर आपको आता भी है एक वार आप वीडियो को जरूर देखें आप कुछ न कुछ इसकंदर नया जरूर सीखेंगे आज के मारी इस वीडियो में देखिए दोस्तो जैसा कि अगर मैं आप से कहूं जैसा यहां पर आप एक स्क्रीन देख रहे है मैं जिसमें हमें इसमें इसमें हैं है जो आपर जो है अपर जो हैं डो कॉलम ले रहिख है इहाँ पर इसक कि आनमे करेंगे तो तो थे हैंर लेगे और यहां पर सिंप्ली का सइन लगाएंगे Gen पे click करेंगे plus का sign लगाएंगे January पे click करते जाएंगे जितने भी short और जो complete name है उन जैन पे click करेंगे और enter करदेंगे अब देखेंगे इसके नीचे कोई jam नहीं है बस नहीं है और okay करेंगे तो अब देखेंगे finally जो आपको number मिलता है वो मिलता 212 212 ठीक है लेकिन ये एक long process है आपको क्या करना है कि sum में एक बार आपको generally find करना है और आप निकालेंगे तो यहाँ पर यह निकलेगा लेकिन अगर बहुत बड़ा data है उसमें साब कोई चीज करनी हो तो बहुत ही जादा जो है आपका time जो है खराब होने वाला है इस process को करने म तो मैं आपको एक short तरीका बता हूँगा जिसके थूरू आप निकाल लेंगे तो अगर आपको sum if आता है तो आप तो simple कहेंगे कि इसमें किसमें क्या है इसमें सिंपल हम यहाँ पे इस कल्टर लगाई है सम if लिखिए bracket लगे range पूछा है हमसे तो range को select किजिए इस तरीके से गया बड़ दोस्तों जैसे आपने देखा कि मैंने एंटर गया है यहाँ पर जो अंसर है 156 जो है वो या रहा है 156 अंसर आ रहा है लेकिन जो जैन्वरी जो है उसका पूरा जो से वह 212 आना चाहिए अब problem यहने कि जब हम सम if लगा है किसी एक criteria को चूज कर लेते हैं जैसे जो complete जो जन्वरी वाला जो नेम है इसको इसने calculate नहीं किया तो यह नुकसान है आप अगर इस तरीके से करते हैं तो लेकिन टैंसल लेने की कोई बात नहीं है मैं आपको एक ट्रिक बताऊँगा जिससे आप इसको easily solve कर सकते हैं जन्वरी आपका चाहे शाट में लिखा हो य आपको लगाना है is equal to and again place करना है समिफ करना सेम आपको वही चीज़ है range है range आपको यहाँ पर पूरी select कर लेनी है and comma लगाना है अब आपको यह चीज़ याद रखना है जब आपने comma लगा देना अब आपसे पूस्ता है क्राइट एरिया तो क्राइट एरिया में आपको यह आप लगाएंगे double quote ठीक है और double quote के अंदर आपको वह data feel कराना है जो जिसकी value आपको यहाँ पर चाहिए तो अब double quote लगाने के बाद आपको यहाँ पर star का sign भी लगाना होगा and उसका आप यहाँ लिखेंगे ja and jan clear again आप यहाँ पर लगाईए star and double quote लगाईए ठीक है यह हमा आप अपने इस सेंट को जो है select लिजे पूरे को देखें पूरे को आपने select कर लिया है select करने वाद आपको कुछ नहीं कर रहा है simply bracket को कीजिए close and press then enter और आप देखेंगे यहाँ पर जो आपका जो नंबर है वह बिलकुल यहाँ पर answer जो है आपका आ गया अब इसने क्या किय जैन और जैनवरी जो पूरा complete नहीं में जैनवरी का word जो spelling है वो और जो short में जैन लिखा ही है इसने क्या किया इन सब को जैनवरी है जैनवरी जैनवरी को calculate कर लिया और calculate कर गए हाँ पर मुझे एक साटिक अंसर दे दिया है तो इस तरीके से आप निकाल सकते है I hope दोस्तों जो कि आपको वीडियो पसंद आई ओगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमें like, comment करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लेगी उससे पहले दोस्तों अगर चैनल पर आप नहीं आए हैं तो सब्सक्राइब करें बैंट को जरूर किलिक करें तक आने वाले वीडियो नोटिफियस नापको आपन वीडियो से देकर और भी बहुत सारी चीज़ एक्सल और इस चैनल के माद आपको नहीं के लिए जरूर कर लें नहीं तो आने वाली वीडियो को मिलेंगे और सकता है कि आप बहुत सारी चीज़ जो हैं वह सीख पाएं एक्सल में हमारे इस चैनल के माद तो मिलेंगे एक नई वीडियो के सब्सक्राइब